नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। तो दोस्तों आज इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, सोशल मीडिया पे जहां देखो वहां साहब एक खबर चल रही है कि सरकार यानी कि जो हमारी गवर्नमेंट है और स्पेशली फाइनेंस डिपार्टमेंट यानी कि आगामी जो बजट आ रहा है एक तारीख को जो पेश करेंगी हमारी निर्मला सीतारमण जी, उसमें निजीकरण पर साहब जो फोकस है वो सरकार का कम रहेगा, यानी कि निजीकरण की घोषणाएं कम हो सकती हैं। बहुत बड़ी खबर है और ये खबर कई दिनों से मैं आपको बताता आ रहा हूं कि साहब निजीकरण इतनी आसान प्रक्रिया नहीं है। चलिए अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और साहब बहुत से बड़े-बड़े लोग ये मान रहे हैं कि शायद सरकार निजीकरण पर इतना ध्यान केंद्रित ना करें इस या आगामी बजट में, और यही चीज कई बार मैंने आपको समझाई है। अब सवाल उठता है जो आपने मुझसे पूछा है, क्या सर आगामी यानी कि अगले साल 2024 में जब सरकार दोबारा आएगी तो क्या फिर साहब ये निजीकरण कर देगी? देखो दोस्तों, मैं फिर आपसे कह रहा हूं, सरकार का फोकस इन बैंकों को बड़ा बनाना है, आर्थिक रूप से मजबूत करना है। सरकार का सिर्फ यही एक लक्ष्य है और सरकार उसी लक्ष्य पर काम कर रही है। उसके लिए सरकार ने बहुत सारे कदम भी उठाए हैं, बैड बैंक, एनपीए रिकवरी और भी बहुत सारी चीजें जो समय-समय पर मैं अपने अपडेट टेलीग्राम पे लगाता रहता हूं, उनको जाके पढ़िए, समझिए कि, कि क्या सरकार काम करना चाहती है इन सरकारी बैंकों के लिए और निजीकरण की खबरें कितना बड़ा योगदान निभा रही हैं साहब इन बैंकों की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए। तो इन चीजों को आपको समझना है, ये नहीं सोचना है कि साहब अब निजीकरण नहीं हुए तो अगले साल हो जाएंगे, अगले साल नहीं हुए तो उससे अगले साल हो जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं होगा। बैंकों में निजीकरण बहुत जटिल प्रक्रिया है, बहुत सारी चीजों को साहब सरकार को सोचना समझना पड़ेगा। फिलहाल सरकार इन बैंकों को बड़ा और आर्थिक रूप से मजबूत करने पर लगी हुई है। शेयर बाजार उसका एक सहारा है। तो इसी चीज को समझते हुए, निगेटिविटी अपने दिमाग में से निकालते हुए मुझे आगे दीजिए आज का वीडियो समाप्त करने की। नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ होगी मुलाकात, तब तक इंतजार। फाइनली नमस्कार।